हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका JavaScript के एक नई वीडियो में। मैं आकाश आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं JavaScript का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक और बहुत ही कंफ्यूजिंग टॉपिक भी, Hoisting के बारे में। यहाँ ये इंटरव्यूअर का पूछा जाने वाला एक बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन होता है कि भाई Hoisting क्या होती है JavaScript में। सो, आज की इस वीडियो में हम Hoisting को बहुत ही अच्छे और ईजी तरीके से समझेंगे। मैं कोशिश करूंगा कि आपको जितना ईजी से ईजी हो सके आपको समझा सकूँ, क्योंकि यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे वीडियो Hoisting के ऊपर ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं, बट मैं कुछ ज़्यादा ही ईजी कोशिश करूंगा आपको समझाने की। तो चलिए हमेशा की तरह बिना समय बर्बाद किए सीधा पॉइंट पे आते हैं। तो Hoisting को समझने के लिए सबसे पहले हम एक code स्निपेट यहाँ पे लिख लेते हैं, जिससे आपको चीज़ें क्लियर हो सके। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक variable लेंगे और उसमें वैल्यू असाइन कर देंगे टेन। उसके बाद हम नीचे एक function बना देंगे। इस function का नाम हम Akash Code Cafe रख देते हैं और कंसोल डॉट लॉग में हम लिख देते हैं Akash Code Cafe is exploring JS. इसके बाद हम इस function को कॉल करते हैं और कंसोल डॉट लॉग के अंदर हम इस variable को प्रिंट कराते हैं। ये हो गया हमारा पूरा code. तो चलिए सबसे पहले इस code को हम देखते हैं एग्जीक्यूट करके, ठीक है। तो हम ब्राउजर में आते हैं यहाँ पे और ये रहा वो code, और अब हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे। ये हमने रिफ्रेश किया पेज को और अब हम यहाँ पे आएंगे तो यहाँ देखेंगे Akash Code Cafe is exploring JS and ten, जो कि एक्सपेक्टेड था कि हमने ये function कॉल कराया तो हमें मिला Akash Code Cafe is exploring, जो कि यहाँ मिल गया, और दूसरा मिला है एक को हमने प्रिंट कराया था वो हमें यहाँ इजीली मिल गया। तो ये तो एक सिंपल सी चीज़ हुई। बट अब बड़ा सवाल ये होता है कि Hoisting क्या होता है। तो Hoisting को समझने के लिए अब ये जो दो चीज़ें हमने यहाँ की थी, मतलब function को कॉल और variable डिक्लेयर, इसको हम यहाँ कर देते हैं। Most of the programming language में ये करने पे हमें error मिलेगी, क्योंकि हम उस function को कॉल कर रहे हैं जो अभी तक हमने डिक्लेयर नहीं किया है और उस variable को कॉल कर रहे हैं जो हमने अभी तक डिक्लेयर ही नहीं किया है। लेकिन यहीं पे आती है JavaScript की ब्यूटी कि हमें error नहीं मिलती है। तो चलिए हम code में आके देखेंगे तो हमें क्या मिलता है। यहाँ पे मिल रहा है function जो हमने कॉल किया था उसका रिजल्ट, और यहाँ पे मिल रहा है variable जो कि अनडिफाइंड है। लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे किसी भी तरह की कोई error नहीं मिल रही है हमें। पता है ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा हो रहा है Hoisting की वजह से। Basically hoisting in JavaScript is accessing the variable and function even before declaring और initializing them without any error. That is the beauty of JavaScript. So अब क्वेश्चन आ रहा होगा कि how JavaScript do this behind the scene. तो आइए इसको और समझने के लिए हम इसको और डीप चलते हैं। तो इसको समझने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे सोर्स code के अंदर हम एक भी लाइन एग्जीक्यूट होने से पहले यहाँ पे हम डीबगर पुट कर देते हैं और अब हम इस पेज को रिफ्रेश करते हैं। तो आप देखेंगे कि code जो है इसके आगे नहीं बढ़ा है, सिर्फ यहीं तक हुआ है, मतलब अभी एक भी लाइन code जो है एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। तो यानी मेमोरी एलोकेशन हो चुकी है। आपको नहीं पता है कि अगर मेमोरी एलोकेशन क्या होती है तो बेसिकली आप ये फोटो देख सकते हैं कि जब भी JavaScript का code रन होता है तो सबसे पहले वो सारे code का मेमोरी एलोकेट होती है, यानी कि फंक्शंस और variable के लिए मेमोरी एलोकेट होती है, उसके बाद code एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है। तो उसमें मैं ज़्यादा डीप नहीं जाऊंगा, उसको समझने के लिए आप, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि यूट्यूब पे जाके आप अक्षय सैनी सर की एक वीडियो है वो देख लीजिए, तो ज़्यादा आपको क्लियरिटी आ जाएगी। हम यहाँ ग्लोबल स्कोप को ओपन करेंगे और यहाँ पे आके देखेंगे कि जो ए variable है वो यहाँ पे हम देख सकते हैं आ गया है और यहाँ पे उसमें अनडिफाइंड वैल्यू स्टोर हो गई है। सेम इसी तरह अगर हम यहाँ function को देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे function हमें मिल गया है, यहाँ तक कि code भी एग्जीक्यूट भी नहीं हुआ है एक भी लाइन का, और यहाँ पे हमें देख रहे हैं कि ए में अनडिफाइंड मिल गया और Akash Code Cafe में ये function यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पर इन दोनों का होने का यही मतलब हुआ कि JavaScript अपने मेमोरी में फंक्शंस एंड variable को स्टोर कर लेता है even before executing the code. This is called the hoisting. Now हम देखते हैं कि अगर हम function की जगह arrow function use करते हैं तो ये किस तरीके से बिहेव करता है। तो यहाँ पर हम आ गए हैं और यहाँ पर ये function लिखा है, इसको हम बदल के यहाँ पे वेयर के साथ लिख देते हैं एरो function, और अब इसको सेव करते हैं और वापस यहाँ पर आते हैं और इसको रिफ्रेश करते हैं। तो अब हम यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे अब वो function नहीं मिलेगा, because जब हम फंक्शंस को एज अ variable डिक्लेयर करते हैं तो फिर उसको एज अ variable ही कंसीडर करता है और हमें अनडिफाइंड स्टोर मिल जाता है, क्योंकि हमने वेयर के थ्रू यहाँ पे इसे स्टोर किया है। लेकिन ये Hoisting की कहानी अभी यहाँ खत्म नहीं होती है। अगर हम यहाँ आएंगे और देखेंगे अभी ये variable जो हमने डिक्लेयर किया है ये वेयर के थ्रू डिक्लेयर किया है। क्या होगा कि अगर हम ये variable let and const के थ्रू डिक्लेयर करें, तो चलिए करके ही देख लेते हैं ना। इसको वेयर की जगह हटा के हम यहाँ पे let कर देते हैं और सेव करते हैं और वापस से ब्राउजर में आके इस पेज को यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं। तो हम यहाँ पे ध्यान देंगे कि हमें ग्लोबल स्कोप में कोई भी ए नाम का variable नहीं मिल रहा है। अभी के लिए हम यहाँ पर आते हैं, उस function को कमेंट कर देते हैं और सेव करके इसको फिर से यहाँ पे हम रिफ्रेश करते हैं, डिबगर हटा के रिफ्रेश करते हैं और कंसोल में आएंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे कि can not access a before initialization ऐसी error मिल रही है। क्यों? ये भी तो एक variable है, बट हम इसको एक्सेस क्यों नहीं कर पा रहे हैं। तो चलिए हम यहाँ पे एक डिबगर रखते हैं सबसे पहले और डिबगर रख के इसको फिर से रिफ्रेश करते हैं और अब हम यहाँ वापस स्कोप में आएंगे तो हम यहाँ देखेंगे यहाँ पे कि ग्लोबल के अंदर जो ए नहीं था वो यहाँ पर ए है और यहाँ पर जो ए यहाँ पे वैल्यू अनअवेलेबल है। मतलब बेसिकली ग्लोबल में जब ए variable आता था तो उसमें एक अनडिफाइंड वैल्यू स्टोर हो जाती थी, लेकिन यहाँ ए के अंदर स्क्रिप्ट में वैल्यू अनअवेलेबल है, तो बेसिकली उसको वो वैल्यू नहीं मिल रही है। तो जब भी हम let और कॉन्स्ट के थ्रू कोई भी variable डिक्लेयर करते हैं तो वो स्क्रिप्ट यानी कि ग्लोबल स्कोप के ऊपर ही एक अपना एक नया स्कोप बना लेता है स्क्रिप्ट के नाम से, जिसे कहा जाता है Temporal Dead Zone. तो कभी भी इंटरव्यूअर जो क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि what is Temporal Dead Zone, तो आप उनको बोल देना कि जब भी कभी हम let and const के थ्रू कोई भी variable को डिक्लेयर करते हैं तो वो ग्लोबल स्कोप में मेमोरी एलोकेट न करके वो अपना खुद का एक स्कोप ग्लोबल के ऊपर बना लेते हैं, इसे Temporal Dead Zone भी कहते हैं। If you try to access this variable from the temporal dead zone then you will get reference error. But अगर Hoisting के टर्म्स में बात करूं तो const and let have their own memory and placeholder undefined, which means they are also hoisted, but we cannot access before initialization. So that will be answer. So अगली बार इंटरव्यू जब आपको पूछे तो आप इसी तरह क्लियरली जैसे मैंने आपको समझाया है फंक्शंस के बारे में, वेयर के बारे में एंड let on const के बारे में, आप उन्हें अच्छे से बता दीजिएगा कि Hoisting कैसे वर्क करती है। अगर पॉसिबल हो सके ना तो ये सोर्स code का एक छोटा सा स्निपेट अगर उनको आप बना के समझा दोगे ना, लिटरली मानो इंप्रेस्ड हो जाएगा। तो आज के लिए काफ़ी हुआ और मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।